बहुत बधाई। ये पीछे फौज वालों को दीजिए। <laughs> हाँ।
जय हिंद सर, मेरा नाम फ्लाइट लेफ्टिनेंट Avani Chaturvedi है और मेरे साथ मेरे दो कलीग हैं, flight lieutenant Bhawana and flight lieutenant Mohana. हमें सौभाग्य मिला कि हमने जब भारतीय वायुसेना ज्वाइन करी तो हमारे ही टाइम पे ये पॉलिसी आई कि अब से महिलाओं को लड़ाकू विमान उड़ाने की अनुमति दी जाएगी। तो हमारी परफॉर्मेंस के हिसाब से और हमारी चॉइस के हिसाब से भारतीय वायुसेना ने हमको पहली बार फाइटर स्ट्रीम में कमीशन किया 2016 में। उसके बाद हम लोगों ने ट्रेनिंग के टाइम पे पिलाटस और किरण उड़ाया दोनों विमान। उसके बाद हमने हॉक पे अपनी ट्रेनिंग करी और 2018 और 19 में हम दोनों हम तीनों लोग देश की पहली ऐसी महिलाएं बने जिन्होंने पहली बार भारत के आसमान में मिग 21 फाइटर एयरक्राफ्ट को उड़ाया। हम लोग की जर्नी मैं कहूँगी कि बहुत एडवेंचर जैसे सबकी लाइफ है उस तरह की तो नहीं रही है, लेकिन हमने भी वही कठिनाइयाँ और अच्छी चीज़ें देखी हैं जो बाकी हमारे मेल काउंटर पार्ट्स ने देखी, क्योंकि हमारी ट्रेनिंग एकदम सेम होती है और हम काफ़ी सौभाग्यवती रही कि हमारे जितने भी कलीग रहे हैं, हमारे जितने इंस्ट्रक्टर्स रहे हैं, घर के पेरेंट्स, शिक्षक, सबने बहुत ही सपोर्ट किया। और मैं यही कहूँगी कि हमारी जो चुनौतियाँ हमको मिलती हैं फ्लाइंग करते हुए, उसमें हर दिन जब हम उड़ते हैं, कुछ नया सीखते हैं, तो अपने अंदर की जो डिटर्मिनेशन होता है कुछ करने का, उस वो चीज़, वो जो फीलिंग होती है वो स्ट्रांग हो जाती है हर दिन निकलने के साथ में। सर
अब आप लोग और जो स्कूल कॉलेज के बच्चों को मिलते हैं, उनको पता चलता है कि आपने ये काम किया है, उनकी तरफ से क्या क्वेरी है, क्या पूछते हैं उनको?
जी, पिछले कई दिनों से जब से हम लोग, पिछले कई सालों से इनफैक्ट जब से हम लोगों से मिलते हैं, तो मैं ये कहूँगी कि इन जनरल लोगों की जो सोचने की क्षमता है और जो लोगों का फोकस रहा है लड़कियों का ख़ास तौर पे, वो काफ़ी प्रोग्रेसिव हो गया है। और अब वो ना केवल मतलब वो लोग एज अ करियर वुमेन अपने आप को आगे देखना चाहती हैं। हमें देख के उनको अच्छा लगता है और इनफैक्ट उनको देख के हमें अच्छा लगता है कि अगर हम हम कुछ कर रहे हैं और हमसे कोई प्रेरित हो रहा है तो इससे अच्छी कोई बात नहीं हो सकती।
Jain sir, flight lieutenant Bhavna. Sir, हम लोगों की जर्नी आफ्टर एयरफोर्स academy सबकी एक साथ ही शुरू हुई थी। उससे पहले मैं भी एक बहुत ही मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करती हूँ, दरभंगा बिहार से। वहाँ पे आ, आ, मैंने स्कूलिंग के बाद कॉलेज किया, कॉलेज के बाद एग्ज़ाम देकर जैसे सभी एंट्री आते हैं वैसे आ गई थी। बचपन से सर ये था कि जो सिंस मैं सिविल बैकग्राउंड से बिलोंग करती हूँ तो फौज का ज़्यादा आइडिया नहीं था, बट ये था कि कुछ करना है तो उड़ना सबसे बेस्ट ऑप्शन है। <laughs> तो जब एकेडमी गई थी इनफैक्ट तब तक, क्योंकि मैंने कभी ध्यान नहीं दिया फौज की तरफ। ऑनेस्टली तब तक मेरे को पता भी नहीं था कि लड़कियों को फाइटर दिया ही नहीं जाता। तो जब मैं गई थी मेरे हिसाब से एयरफोर्स मतलब फाइटर ही उड़ाते होंगे, इस थिंकिंग के साथ गई थी। तो जर्नी जैसे कि फ्लाइट लेफ्टिनेंट अवनी ने बताया सबकी सेम रही है, बट इम्पोर्टेंट थिंग is कि बचपन से, क्योंकि मैं, मुझे कभी फील ही नहीं हुआ कि मैं लड़की हूँ तो maybe fighter is not a thing for me, तो मे बी मैं बस ऐसे बच्चों की तरह ना आगे बढ़ती गई। तो I think सबसे बड़ा योगदान मेरे माँ बाप, माँ बाप का रहा, एंड ऑब्वियसली उसके बाद से कलीग्स, इंस्ट्रक्टर्स सभी। और यहाँ आकर I am very overwhelmed to see you and meet you sir.
बधाई हो।
जय हिंद सर, फ्लाइट लेफ्टिनेंट मोहना, मैं राजस्थान से हूँ और एयरफोर्स ज्वाइन करना मेरे लिए एक काफ़ी I would say legacy वाला ऑप्शन था because my father, grandfather both have served in air force and बचपन से उनको जब यूनिफॉर्म में देखती थी तो एक ही सपना होता था कि uh, उनको प्लस स्कूल में कभी एजुकेशन ऑफिसर्स जब आते थे तो उनमें लेडी ऑफिसर्स को देख के बहुत प्रेरणा होती थी कि uh, किसी दिन हम भी इसी तरीके से यूनिफॉर्म पहन के रौब में चलेंगे। सो uh, पहला ऑप्शन ऑब्वियसली फ्लाइंग था because uh, जहाज़ों को देख के uh, उड़ने का मन ज़रूर करता था। एंड uh, 2015 एयरफोर्स ज्वाइन की थी, 2016 फाइटर कमीशन एंड बहुत ही रोमांचक uh, एक जॉब है ये और बहुत ही डिमांडिंग है, नो डाउट्स, एंड हम अपने आप को हर तरीके से तैयार रखते हैं उस चीज़ के लिए।
बधाई हो। हम्म।
मंत्री महोदय का जब भाषण सुनते हैं, केवल समाचार देखने का बहुत शौक थी। जब भाषण सुनते हैं, कहीं भी हों हम किसी को से बात।